अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सलमा है। मेरी उम्र तीस साल है। मैं एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। मेरे वालिद कैंसर के मरीज़ थे और वो इस बीमारी से लड़ते लड़ते फौत हो गए थे। हम चार बहनें हैं। मैं बहनों में दूसरे नंबर पर हूँ। मैं एक दफ्तर में नौकरी करती थी। घर का सारा निज़ाम मेरी तनख्वाह से चलता था। मेरी बड़ी बहन का नाम सना था। हम सना को बाजी कहकर बुलाते थे। बाजी बहुत अच्छी थी। वो घर का सारा काम करती थी। बाजी हमसे बहुत प्यार करती थी, लेकिन जितनी अच्छी बाजी थी, इनकी किस्मत इतनी ही ख़राब थी, क्योंकि इनकी उम्र गुजरती जा रही थी। अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में जो भी रिश्ता आता, या तो वो किसी माली का होता या किसी चौकीदार का। कभी जो किसी अच्छे घर का रिश्ता आता तो हमारे घर की हालत देखकर वापस ही नहीं आते थे। अम्मी बहुत परेशान थे कि बड़ी बेटी की शादी हो तो दूसरी बेटियों का भी नंबर आए, लेकिन न जाने अल्लाह को क्या मंजूर था। अब की बार इनके लिए एक रिक्शा ड्राइवर का रिश्ता आया था। बाजी और मैं इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं थे, मगर अम्मी अब बाजी को मज़ीद अच्छे रिश्तों की आस में नहीं बिठाना चाहती थी। अम्मी ने फ़ौरन हाँ कर दी थी। वो कहती थी कि सना की उम्र ज़्यादा होती जा रही है, अच्छे रिश्तों के इंतज़ार में बेहतर है इस रिश्ते को इनकार नहीं करना चाहिए। यूँ बाजी की शादी इकबाल भाई से कर दी गई थी। शादी के बाद इकबाल भाई की असल हकीकत आश्कार हुई। इकबाल बहुत जालिम शख्स था, मारपीट करता था। बाजी का शौहर पूरा पूरा दिन घर नहीं आता था और रात को आकर बाजी से बिला वजह लड़ाई करता था। इकबाल भाई ने बाजी को बच्चे पैदा करने वाली मशीन बनाकर रख दिया था। चार साल में बाजी के तीन बच्चे थे और अब फिर से वो उम्मीद से थी। इनकी ये हालत हमसे नहीं देखी जाती थी, क्योंकि इकबाल भाई घर में तवज्जो नहीं देते थे, ना खाने का ख्याल रखते थे, ना वो बाजी को किसी डॉक्टर के पास लेकर जाते थे। इस बार बाजी की हालत बहुत ख़राब थी। इकबाल भाई जब भी हमारे घर आते तो बहाने बहाने से मेरी छोटी बहन आमना से फ्री होने की कोशिश करते थे। कभी पानी मांगते, कभी किसी और बहाने से बात करने की कोशिश करते थे, जबकि आमना इकबाल भाई को मुंह भी नहीं लगाती थी। आमना मेरी सबसे छोटी बहन थी और छोटी होने की वजह से आमना बहुत खुदसर हो गई थी। आमना को अपनी हर बात मनवाने की आदत हो गई थी। आमना कॉलेज में पढ़ती थी और वो फर्स्ट ईयर की तालिबा थी। आमना का मोहल्ले में रहने वाले एक लड़के से चक्कर था जिसका नाम हसन था। वो हसन से प्यार करती थी। हसन भी आमना से शादी करना चाहता था। आमना अक्सर कॉलेज से छुट्टी करके हसन से मिलने के लिए जाती थी। एक दिन आमना कॉलेज से हसन को मिलने के लिए चली गई और वो एक होटल में इकट्ठे बैठे बातें कर रहे थे कि वहां से गुजरते हुए साइमा ने आमना को देख लिया था। घर आकर साइमा ने आमना से पूछा, आमना ये लड़का कौन था?
जिसके साथ तुम होटल में थी। पहले तो आमना घबरा गई और मुकर ही गई कि वो किसी के साथ नहीं थी, बल्कि कॉलेज गई थी। बेशक इसके दोस्तों से पूछ लिया जाए, लेकिन जब देखा कि साइमा तो किसी सूरत टल नहीं रही तो फिर बोली, चलो ठीक है, मैं तुम्हें सब बताऊंगी, लेकिन वादा करो तुम अम्मी को कुछ नहीं बताओगी। साइमा ने वादा किया तो आमना ने बताया कि वो हसन से प्यार करती है और वो भी आमना से सच्ची मोहब्बत करता है। तालीम मुकम्मल करने के बाद दोनों का इरादा शादी करने का है। साइमा ने आमना से वादा किया कि वो हसन से इसकी शादी करवाने में मदद करेगी, लेकिन बदले में आमना को भी साइमा की मदद करना होगी। साइमा ने आमना को बताया कि वो जवाद से मोहब्बत करती है और जवाद इनके मोहल्ले में रहता है और वो शादीशुदा है, इसके दो बच्चे भी थे। साइमा ने कहा कि वो घर नहीं बता सकती क्योंकि वो पहले से ही शादीशुदा था। जवाद और साइमा छुपकर मिला करते थे। जवाद तो सिर्फ आम मर्दों की तरह बाहर मुंह मारने का आदी था, वो सिर्फ अपना मतलब पूरा करने के चक्कर में था। जवाद ने साइमा को इतनी खूबसूरती से अपने जाल में फंसाया था कि साइमा ने अपना आप जवाद को पेश कर दिया था। वो जवाद की मोहब्बत में इस कदर आगे बढ़ गई थी कि इसने अपनी इज्जत की भी परवाह नहीं की। वो मोहब्बत में पागल, शायद ये भी नहीं जानती थी कि वो इसमें अपनी जान गंवा देगी। अब वो दोनों अक्सर मिलते थे। कुछ टाइम बाद जब एक दिन साइमा को अचानक उल्टियाँ शुरू हो गईं और वो डॉक्टर के पास गई तो इसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई। वो माँ बनने वाली थी, बिन ब्याहे माँ। ये खबर पता चलने पर साइमा बहुत परेशान हुई। जब साइमा ने जवाद से जिक्र किया तो वो भी परेशान हो गया। इसने कहा कि वो किसी डॉक्टर से मशवरा करे और कोई हल निकाल लेगा। साइमा ने बहुत मिन्नतें की कि वो इससे शादी कर ले, हमारे रिश्ते को नाम मिल जाएगा, मगर जवाद ना माना। इसने साइमा को हमल ज़ाया करने वाली गोलियां ला कर दी थी। जब साइमा ने वो गोलियां खाईं तो रात को साइमा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। इसके पेट में बहुत दर्द था और वो दर्द के मारे तड़प रही थी। इसके रोने की आवाज़ सुनकर मैं और अम्मी जाग गए थे। इसकी तकलीफ हमसे देखी नहीं जा रही थी। अम्मी को साइमा ने बताया कि वो माँ बनने वाली थी और इसने अपने हमल ख़त्म करने वाली गोलियां खाई हैं। ये सुनकर अम्मी परेशान हो गई थी। डॉक्टर के मशवरे के बगैर दवाई इस्तेमाल करने से इसकी ये हालत हो गई थी। अब आधी रात को वो साइमा को कहाँ लेकर जाती? अम्मी को अपनी इज्जत का भी डर था कि डॉक्टर ने इसके शौहर का पूछा तो वो क्या करेंगी। साइमा दर्द के मारे तड़प रही थी और हम कुछ नहीं कर सकते थे। और इसी तरह तड़पते तड़पते इसने हमारी आंखों के सामने अपनी जान दे दी।
वो मंजर मुझे कभी नहीं भूल सकता। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मेरी बहन को क्या हो गया है। मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी तो मेरी माँ ने मुझे चुप करवाया और समझाया कि अगर ये बात घर से बाहर निकली कि साइमा शादी से पहले ही हमल से थी तो तुम्हारी और आमना की शादी कैसे होगी, कौन रिश्ता लेकर आएगा। चुनाचा इस बात को यहीं पर ख़त्म कर दो। अम्मी ने सबको यही बताया कि साइमा के पेट में अपेंडिक्स था जिसके फटने की वजह से वो बढ़ गई। अभी हम साइमा के गम को भी ना भुला पाए थे कि एक रात एक दर्दनाक खबर हमें मिली। मेरी बड़ी बाजी जो कि चौथी बार हमल से थी, इनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी। इनकी डिलीवरी का वक्त नज़दीक था। वो दर्द से तड़प रही थी और इकबाल भाई की मिन्नतें कर रही थी कि वो इसे अस्पताल ले जाएं, लेकिन इकबाल भाई ने इनकी एक ना सुनी। बाजी की हालत बहुत ख़राब थी, इन्हें किसी की मदद की ज़रूरत थी, लेकिन इकबाल भाई ने इन्हें अस्पताल ना पहुंचाया, जिसकी वजह से मेरी प्यारी बाजी मौत के मुंह में चली गई थी। इनका बच्चा भी इनके पेट में मर गया था। जब इकबाल भाई ने बाजी की हालत देखी तो अम्मी को फ़ोन किया और जल्दी से बुलाया। अम्मी जब गई तो बाजी बेड पर मुर्दा हालत में पड़ी थी। अम्मी ने बाजी को हाथ लगा कर देखा, लेकिन वो सांस नहीं ले रही थी। हमारे लिए ये रात किसी कयामत से कम न थी। बाजी के तीन छोटे बच्चे रो रो कर पागल हो रहे थे, मगर अब भी देर हो गई थी। इकबाल भाई की लापरवाही की वजह से मेरी बहन मौत के मुंह में चली गई थी। मेरी बाजी को मरे हुए चालीस दिन भी ना हुए थे कि इकबाल भाई ने एक और हैरतनाक बात अम्मी से की। अम्मी ये बात सुनकर परेशान हो गई थी। अम्मी ने जब ये बात मुझे बताई तो मैं भी सुनकर बहुत परेशान हुई, क्योंकि इकबाल भाई ने अम्मी से कहा था कि वो आमना की शादी इकबाल भाई के साथ कर दें, क्योंकि जिस तरह साइमा ने शादी से पहले किसी के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ रखे थे, जिसकी वजह से वो माँ बनने वाली थी और वो दवाई खाने की वजह से मर गई थी, तो ये ना हो कि आमना भी ऐसा ही कोई गुल खिलाए, तो बेहतर है कि आप इज्जत से आमना की शादी मुझसे कर दें, क्योंकि मैं जॉब करती थी, अच्छा कमाती थी, तो मेरे भी बहुत से रिश्ते आते थे। लेकिन मेरी अम्मी शादी नहीं करना चाहती थी, क्योंकि इन्हें डर था कि अगर उन्होंने मेरी शादी कर दी तो घर का खर्चा किस तरह चलेगा। मेरा जो भी रिश्ता आता अम्मी किसी न किसी बहाने से मना करती थी। मुझे बात अच्छी नहीं लगती थी। मैं भी इंसान थी, मेरी उम्र की लड़कियों के बच्चे भी थे, मगर मेरी माँ ने मेरे बारे में कुछ नहीं सोचा था। लेकिन अब मैं फैसला कर चुकी थी कि अब अगर कोई रिश्ता आया तो मैं किसी सूरत अम्मी को इनकार नहीं करने दूंगी।
मेरी सहेली अलीना जो मेरे साथ काम करती थी, इसका भाई वकील था और वो अपने भाई की शादी मुझसे करना चाहती थी। एक दिन वो लोग रिश्ता लेकर हमारे घर आए, क्योंकि मैंने पहले ही अम्मी को बता दिया था कि मैं अब मज़ीद बर्दाश्त नहीं करूँगी, बेहतर है कि आप मेरी शादी कर दें। मैं शादी के बाद भी अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करूँगी और आपको खर्चा देती रहूँगी। इस शर्त पर अम्मी ने मेरी शादी के लिए हामी भर दी। रिश्ता मंजूर करने के बाद हमने शादी की तैयारियां शुरू कर दी और यूँ कुछ माह बाद मेरे वकील के साथ शादी हो गई थी। हम दोनों बहुत खुश थे। मैं अब भी पहले की तरह ना सिर्फ अम्मी का ख्याल रखती बल्कि हर माह खर्चा भी देती थी। अम्मी ने आमना की शादी भी इकबाल भाई से कर दी थी। आमना बिल्कुल नहीं चाहती थी कि इसकी शादी इकबाल से हो। वो अब भी हसन से मोहब्बत करती थी, लेकिन अम्मी ने ज़बरदस्ती इसका निकाह करवा दिया था। दूसरी शादी के बाद भी इकबाल भाई नहीं सुधरे थे। वो आमना को बहुत मारते। आमना इकबाल के जुल्म से बहुत तंग थी। इकबाल तो बच्चों का भी ख्याल नहीं रखता था। बच्चे किसी चीज़ की फरमाइश करते तो वो बच्चों को बहुत मारता था। बच्चे भी बहुत डरते थे बाप से। अल्लाह ने माँ तो ले ली, मगर बाप भी ना होने जैसा था। ना तो बच्चों के खाने की फिक्र, ना कपड़ों की, ना सेहत का ख्याल था और ना स्कूल की फ़ीस का। इन सब बातों से तंग आकर एक दिन आमना ने घर से भाग जाने का फैसला कर लिया था। वो हसन से मिलना चाहती थी। आमना किसी मुनासिब वक्त के इंतज़ार में थी। एक दिन इकबाल भाई रिश्ता लेकर काम पर गए तो आमना बच्चों को स्कूल भेजकर घर से भाग गई और बड़ी सी चादर ओढ़कर छुपकर हसन के घर की तरफ चल पड़ी। आमना बहुत डर रही थी कि कहीं इकबाल ना इसे देख ले। जल्दी जल्दी चलते हुए वो हसन के घर के सामने पहुंच गई। आमना ने देखा कि हसन का घर फूलों से सजा हुआ था। आमना का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। घर के अंदर दाखिल होने पर आमना पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि वो जिस हसन की आस में घर छोड़कर आई थी वो तो किसी और के साथ निकाह कर रहा था। वो हसन जो इससे मोहब्बत करता था, इसके साथ जीने मरने के वादे करता था, आज किसी और का हो गया था। आमना से ये बर्दाश्त नहीं हुआ और वो तेज़ी से वहां से वापस घर की तरफ रवाना हो गई। इकबाल अभी तक घर वापस नहीं आया था। आमना ने अपने आप को इस तरह कर दिया जैसे वो घर से कहीं गई ही ना थी और वो घर के काम में लग गई। सबसे पहले आमना ने घर की सफाई सुथराई की, फिर खाना पका कर रखा। इससे पहले वो घर पर तवज्जो नहीं देती थी, लेकिन अब इसने अपनी किस्मत से समझौता कर लिया था। वो जान गई थी कि यही इसका घर है, शायद यही इसकी किस्मत में लिखा था। चुनाचे जब बच्चे स्कूल से वापस आए तो आमना ने बच्चों को नहलाने के बाद साफ कपड़े पहनाए और खाना खिलाया। आमना इकबाल भाई से नरमी से बात करती, लेकिन इकबाल भाई अब भी इससे इसी तरह पेश आते थे। ज़रा ज़रा सी बात पर मार पीट करते थे, सारा दिन घर से बाहर रहते थे।
एक दिन मैं अपनी बहन आमना से मिलने के लिए इसके घर गई तो मैंने आमना की हालत देखकर आमना को कहा कि वो मेरे साथ आ जाए। मैं इतनी अच्छी हालत में थी कि आमना का अच्छे से ख्याल रख सकती थी और इसकी हर ज़रूरत पूरी कर सकती थी। लेकिन आमना ने मेरी बात सुनकर साफ इनकार कर दिया और मेरे साथ जाने से मना कर दिया और कहा कि अब यही मेरा घर है और यही मेरे बच्चे हैं। अल्लाह ताला ने इनसे इनकी माँ छीन ली, अब मैं ही इनकी माँ हूँ। इनकी परवरिश करना ही अब मेरा मकसद है। अब मैं इनकी तालीम और तरबियत करूँगी। ये मेरे बेटे हैं, मैं भी अगर आपके साथ चली गई तो इनका क्या होगा? इकबाल जैसे भी हैं, हैं तो मेरे शौहर, और मैं इनकी बहुत इज्जत करती हूँ। इकबाल जब भी घर वापस आया था, आमना की ये बातें सुनकर इसकी आंखें खुल गईं और वो वहीं से वापस पलटकर दूसरे कमरे में चला गया। आहिस्ता आहिस्ता इकबाल भाई बहुत बदल गए थे और वो आमना का बहुत ख्याल रखते थे। अब वो दिन रात मेहनत करते थे, रिक्शा चलाते और जो भी दिन भर की आमदनी होती लाकर आमना के हाथ पर रख देते थे। आमना बहुत खुश थी। अब इकबाल भाई और आमना दोनों हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे।
अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो। मज़ीद इस तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।